नमस्ते इंडिया, मेरा नाम है सोनिया और आप देख रहे हो हमारा चैनल babies care hub. मेरे आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आफ्टर delivery महिलाओं में जो बाल झड़ने की समस्या होती है वो क्यों होती है, उसका क्या कारण होता है, आप ऐसे कौन से उपाय कर सकते हो, कौन सी Home Remedies कर सकते हो जिससे बाल झड़ने की समस्या कम हो और आपके बालों को मजबूती मिल सके। थर्ड चीज़ के किस कंडीशन में आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए, इसी के बारे में आज के मेरी इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह एक रिक्वेस्ट है, अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ से शेयर करना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन पे प्रेस कर दो ताकि आने वाले हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली बात, डिलीवरी के बाद सडनली बाल झड़ने स्टार्ट हो जाते हैं तो नई माँ जो होते हैं, जो न्यू मदर्स होते हैं, वो इस चीज़ को लेके बहुत परेशान हो जाते हैं कि सडनली बाल झड़ने क्यों स्टार्ट हो जाते हैं, वो भी इतने ज़्यादा। तो इसके पीछे लॉजिक क्या होता है, सबसे पहले वो समझना बहुत ज़रूरी होता है ताकि आप कोई भी किसी तरह की टेंशन ना लें, मानसिक तनाव ना लें, क्योंकि उस टाइम पे डिलीवरी के बाद में मानसिक तनाव लेना बहुत ही गलत होता है। इसीलिए आपको इसके पीछे का सही लॉजिक पता होना चाहिए। मैं आपको सबसे पहले एक छोटा सा एग्जाम्पल देती हूँ। जैसे कि एक प्लांट है, एक पौधा है। जब बारिश होती है तो पौधे के जो पत्ते होते हैं वो हरे भरे दिखते हैं, टूटते नहीं हैं, बहुत अच्छे और सुंदर लगते हैं। बट जैसे ही धूप निकलती है, गर्मियों में कड़ाके की धूप पड़ती है, तो जो पौधे के कुछ पत्ते होते हैं, कुछ लीफ होते हैं, वो सूख जाते हैं, येलो हो जाते हैं और सूख के वो पौधे से झड़ जाते हैं। यही चीज़ प्रेगनेंसी के टाइम महिलाओं के साथ होती है। प्रेगनेंसी का जो टाइम होता है वो एक हरियाली वाला बहुत ही अच्छा टाइम होता है। उस टाइम में बॉडी में बहुत सारे हार्मोन्स चेंजेस होते हैं जो हमारी स्किन, हमारे बालों के लिए बहुत अच्छे होते हैं और उससे हमारे बॉडी में बहुत सारे चेंजेस भी आते हैं। बट जब डिलीवरी होती है, डिलीवरी के बाद जो प्रेगनेंसी टाइम में हमारे बॉडी में हार्मोन्स चेंज हुए हैं वो धीरे-धीरे पहले वाली कंडीशन में हमारी बॉडी आनी स्टार्ट हो जाती है। प्रेगनेंसी जब कोई महिला कंसीव करती हैं तो स्टार्टिंग के एक दो महीने में भी कई महिलाओं को बाल झड़ने की प्रॉब्लम होती है। बट धीरे-धीरे जब प्रेगनेंसी के हार्मोन्स बॉडी में बढ़ने लगते हैं तो एक एस्ट्रोजन नाम का हार्मोन होता है जो कि प्रेगनेंसी टाइम में अपने पीक लेवल पे होता है, बहुत ज़्यादा होता है, जो हमारे बालों को बहुत मजबूत बनाता है और उस हार्मोन की वजह से ही हमारे बाल घने और सुंदर दिखते हैं प्रेगनेंसी टाइम में। बट जब डिलीवरी होती है और बॉडी पहले वाली कंडीशन में आना स्टार्ट करती है तो जो एस्ट्रोजन लेवल उस टाइम पे यहाँ पे था वो धीरे-धीरे कम होने लग जाता है और डिलीवरी होने के एक डेढ़ महीने बाद महिलाओं में बाल झड़ने की समस्या हो जाती है, जिसे लेके न्यू मदर्स बहुत परेशान हो जाते हैं। क्योंकि जब हम कंघी करते हैं, हम हेड वॉश करते हैं या ऐसे भी बालों को टच करते हैं तो बाल निकल के आते हैं, जो कि हमें बहुत ही बुरा लगता है। और बालों का झड़ना एक ऐसी समस्या है जिसको लेके हर इंसान परेशान होता है और टेंशन में आ जाता है कि क्यों ऐसा हो रहा है कि इस कंडीशन में तो ऐसा लगता है महिला को कि हम गंजे ना हो जाएं जिस तरह से हमारे बाल झड़ते हैं। बट ऐसा कुछ नहीं होता, ये एक नेचुरल प्रोसेस होती है जो कि मोस्टली सभी महिलाओं के साथ होती है और वो आपके साथ भी होनी होती है जो कि उस टाइम पे चल रही होती है। तो इसमें पैनिक होने वाली कोई भी बात नहीं होती है। हमारे जो हेड पे जो हेयर होते हैं उसमें से 85% हेयर एक्टिव होते हैं और 15% जो हेयर होते हैं वो रेस्टिंग मोड में होते हैं जो कि टूटते हैं। बट प्रेगनेंसी के दौरान एस्ट्रोजन लेवल इतना ज़्यादा होता है कि जो हमारे बाल टूटने होते हैं वो भी नहीं टूटते। बट आफ्टर डिलीवरी जब एस्ट्रोजन का लेवल कम होता है तो जो प्रेगनेंसी के टाइम पे बाल नहीं टूटे वो सडनली टूटना स्टार्ट हो जाते हैं, जिसे देख के हमें लगता है कि हमारे बाल बहुत ज़्यादा टूट रहे हैं, बट एक नेचुरल प्रोसेस है और कुछ टाइम में ये ऑटोमेटिक ठीक भी हो जाती है। बट कुछ कंडीशंस ऐसी होती हैं जिसमें आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए, वो मैं आगे आपको वीडियो में बताऊंगी। अब ये तो हो गया बाल झड़ने के पीछे लॉजिक क्या होता है। अब बात करते हो कि आप ऐसे कौन से उपाय कर सकते हो, क्या सावधानियां बरत सकते हो जिससे कि आपके बालों को मजबूती मिले और बाल कम मात्रा में टूटे। इसके लिए आप क्या कर सकते हो, सबसे पहली चीज़, अगर आप कंफर्टेबल हो तो डिलीवरी के बाद आप हेयर कट करवा लो। पर्सनली अपना एक्सपीरियंस बताऊं तो मेरे बाल स्टार्टिंग से ही बहुत लंबे थे और मैंने कभी भी लाइफ में डिलीवरी टाइम तक हेयर कट नहीं करवाया। बट आफ्टर डिलीवरी मैंने हेयर कट करवाया, जो कि सिर्फ एक सिंपल सा हेयर कट था जिसमें मैंने बालों की लेंथ कम करवाई थी। क्योंकि एक तो वो टाइम ऐसा होता है कि हमारी बॉडी को केयर चाहिए होती है, हमें बच्चे की केयर करनी होती है, अपने बेबी का ध्यान रखना होता है और ऊपर से हेयर केयर करना मुश्किल हो जाता है। इसीलिए अगर आप कंफर्टेबल हो तो आप अपने बालों को छोटा करवा लो, एक सिंपल सा हेयर कट करवा लो। इससे क्या होगा कि आप हेड वॉश अच्छे से कर पाओगे, जो मसाज है, मालिश है बालों की अच्छे से हो पाएगी, उससे बालों का जो स्कैल्प है उसको मजबूती मिलेगी। इसीलिए आप हेयर कट करवा सकते हो। सेकंड चीज़ आपको जो ध्यान रखनी है कि डिलीवरी के बाद आप हर रोज़ अपने हेड की मसाज करवाओ। गुनगुने तेल से आप मसाज करवा सकते हो, फिंगर की सहायता से आप अच्छे से मसाज करो ताकि जो स्कैल्प में ब्लड फ्लो है वो अच्छे से रहे, बालों को मजबूती मिले, जो स्कैल्प है वो उसकी जो स्किन है वो अच्छी रहे।
आप मसाज करवाओ और फिर आप उसके बाद आधे या एक घंटे बाद आप हेड वॉश कर लो। थर्ड चीज़ आप क्या ध्यान रख सकते हो, अगर आपके बाल ज़्यादा मात्रा में टूट रहे हैं, आपको ऐसा लग रहा है कि ज़्यादा हो रहा है, तो आप दो Home Remedies इस्तेमाल कर सकते हो जो मैं आपको बता रही हूँ, जो कि अपने टाइम में मैंने भी की थी। क्योंकि मैंने जब मेरे बाल झड़ने स्टार्ट हुए तो मैंने डॉक्टर से कंसल्ट नहीं किया, क्योंकि मेरी मम्मी ने मुझे बताया था कि एक नेचुरल है और ये सबके साथ होता है, इस कोई तेल कोई शैम्पू ऐसा नहीं होता जिससे कि आप इन बालों को झड़ने से रोक सको। हाँ, आप एक काम कर सकते हो कि आप अपने स्कैल्प को मजबूत कर सकते हो ताकि जो आने वाले नए बाल हैं वो एक्टिव रहें, मजबूत रहें और जो स्कैल्प में ब्लड का जो फ्लो है वो अच्छे से रहे। तो आप दो Home Remedies कर सकते हो। सबसे पहले आप दही का यूज़ कर सकते हो, दही बालों के लिए बहुत अच्छी होती है। आप दही लगा के उसको आप धीरे-धीरे से मसाज करवा लो या फिर खुद कर लो और फिर आधे एक घंटे बाद आप हेड वॉश कर दो किसी भी माइल्ड शैम्पू के साथ। नेक्स्ट चीज़ आप ये कर सकते हो कि जो मेथी दाना होता है वो बालों के लिए बहुत अच्छा होता है। आप दो तीन चम्मच मेथी दाना के एक गिलास पानी में भिगो दो, रात भर उसको भिगो के रखो, सुबह आप उस पानी को छान लो, जो पानी आपने छाना है उसको आप अपने हेड पे लगा लो, अच्छे से लगा लो सारे बालों पे, और फिर एक घंटे के बाद आप हेड वॉश कर सकते हो शैम्पू के साथ। तो आप ये दो तरीके अपना सकते हो जिससे कि बाल जो हैं वो तो झड़ने हैं, वो तो एक नेचुरल प्रोसेस है, बट कम मात्रा में झड़ सके और जो आने वाले बाल हैं उनको मजबूती मिल सके, स्कैल्प पे ब्लड फ्लो जो है वो अच्छे से हो सके। अब बात करती हूँ कि किस कंडीशन में आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। सबसे पहली बात, अगर आपके बाल इस तरह से झड़ रहे हैं कि आपको ऐसा लग रहा है कि किसी जगह से आपको गंजापन लग रहा है, कि आपके बाल इतने ज़्यादा झड़ गए हैं कि आपकी स्किन खाली हो गई है किसी जगह से, तो उस कंडीशन में आपको जल्द से जल्द अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। सेकंड चीज़, अगर बालों का झड़ना आपके लिए इतना ज़्यादा हो रहा है कि आ, होता क्या है कि जो ये प्रोसीजर होता है, जो ये नेचुरल प्रोसेस होती है वो मैक्सिमम एक साल तक होती है, क्योंकि जब हमारा बेबी एक साल का होता है तो ये ऑटोमेटिक अपने आप ही ठीक हो जाता है, धीरे-धीरे कम होने लग जाता है बालों का झड़ना। बट अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपकी डिलीवरी को एक साल से ज़्यादा हो गया है बट अभी भी बहुत ज़्यादा मात्रा में बाल आपके झड़ रहे हैं, तो आप उसके लिए भी अपने डॉक्टर से कंसल्ट करो ताकि डॉक्टर्स आपको अच्छे से कोई भी मेडिसिन या फिर सप्लीमेंट्स आपको अवेलेबल करवा सके जिससे आपको बेनिफिट मिल सके। आप इस दौरान अपनी डाइट का भी अच्छे से ध्यान रखें। अपनी डाइट में आप प्रोटीन की चीज़ें शामिल करें क्योंकि प्रोटीन बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। आप पनीर यूज़ कर सकते हो, सोयाबीन खा सकते हो, दालें खा सकते हो, तो आप प्रोटीन ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में लें। और आफ्टर डिलीवरी जो भी मेडिसिन आपके डॉक्टर ने आपको बोली है, आयरन हो गया, कैल्शियम हो गया, वो आप टाइम टू टाइम लेते रहें। और अगर जो दो बातें मैंने आपको बताई है, ऐसी दो कंडीशन है, तो जल्द से जल्द अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। बट पैनिक बिल्कुल भी ना हो, क्योंकि ये मोस्टली सभी महिलाओं के साथ होता है, जो कि बिल्कुल नेचुरल है। और मार्केट में मेरे हिसाब से ऐसा कोई तेल और शैम्पू अवेलेबल नहीं है जो कि इस प्रोसेस को रोक सके, बालों का झड़ना एकदम से बंद कर सके। ये एक नेचुरल प्रोसेस है जो कि अपने आप कंप्लीट होकर बालों का झड़ना धीरे-धीरे ठीक हो जाता है। I hope कि मेरा ये छोटा सा वीडियो आपको पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक ज़रूर करना। Thank you so much, thank you for watching.